सो हाय गाइस यार, welcome back once again to Crajee. मेरा नाम है Mitesh Bhardwaj and currently I am a second year undergraduate student at BITS Pilani. तो यार JOSAA counselling के पांच राउंड हो चुके हैं, सिर्फ सिक्स्थ राउंड बचा है, उसके बाद आपको अपने रेस्पेक्टिव कॉलेजेस के अंदर रिपोर्ट करना है। तो काफी ज्यादा बच्चे एक डाउट पूछ रहे थे, भैया आईआईटीज की रिपोर्टिंग ऑफलाइन होगी ऑनलाइन होगी, आईआईटीज में किस तरह से रिपोर्टिंग होगी, कहाँ पे हमको रिपोर्ट करना है, क्या फीस स्ट्रक्चर है, किस तरह से क्या प्रोसेस होने वाला है। तो इसके regarding Indian Institute of Technology Bhubaneswar की तरफ से काफी बड़ा अपडेट आ चुका है। Indian Institute of Technology Bhubaneswar I I T Bhubaneswar का पूरा हम काउंसलिंग प्रोसेस समझ रहे होंगे कि ट्वेंटिएथ नवंबर के बाद जैसे आपका six round of JoSAA counselling over हो जाएगा, उसके बाद आपको क्या करना होगा, किस तरह से आपको किधर रिपोर्ट करना है। अगर आप एक आईआईटी भुवनेश्वर के स्टूडेंट है तो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। मैं पूरा काउंसलिंग प्रोसेस आपको समझा दूंगा इस वीडियो के अंदर कि किस तरीके से आईआईटी भुवनेश्वर ने बच्चों को अपने कॉलेज में एडमिशन के दौरान रिपोर्ट करने के लिए कहा है। फिजिकल रिपोर्टिंग होगी बेसिकली। आईआईटी भुवनेश्वर जो है फ्रेशर्स के लिए फिजिकली चालू हो रहा है, मतलब ऑफलाइन मोड के अंदर चालू हो रहा है। सारी इन्फॉर्मेशन हम इस वीडियो के अंदर बात कर रहे होंगे। और बच्चे भी जितनी आईआईटीज है उनके अंदर भी मोर और लेस निन्यानवे परसेंट सेम तरह से रिपोर्टिंग हो रही होगी। बस डिफरेंस इतना सा है कि कुछ आईआईटीज में ऑनलाइन रिपोर्टिंग हो सकती है और कुछ लाइन कुछ आईआईटीज में ऑफलाइन रिपोर्टिंग हो सकती है। भुवनेश्वर जिधर आता है हो सकता है उधर कोविड कंडीशन इतनी ज्यादा नहीं हो, काफी ज्यादा अच्छी हो, मतलब इतनी ज्यादा बुरी नहीं हो, इसलिए हो सकता है उन्होंने ये स्टेप लिया ऑफलाइन रिपोर्टिंग कराने का। तो अगर आप किसी और आईआईटी के अंदर भी है तो भी आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। अगर आप चैनल पे नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर दो। आईआईटी भुवनेश्वर आपको गूगल पे जाके टाइप करना है, उसके बाद यहाँ से आईआईटी भुवनेश्वर की वेबसाइट आपको खोल लेनी है। जैसे ही आप ये वेबसाइट खोल लेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है admission portal for freshers twenty twenty one, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जाके आपको B Tel and dual degree admission portal के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आएगा ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रोसेस, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के अंदर देखो इन्होंने सब चीज बता रखी है कि आपको ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर के बीच में, ठीक है, ईमेल इंस्टीट्यूट का ईमेल और ई आर पी सिस्टम दे दिया जाएगा। और जैसे ही आपके पास ईमेल और ई आर पी का लॉगिन क्रेडेंशियल्स आ जाए तुरंत आपको अपने ई आर पी लॉगिन और पासवर्ड रीसेट कर लेने हैं। रोल नंबर वगैरह आपको सब दे दिए जाएंगे। फी पेमेंट जो भी है आपको twenty first November twenty twenty one complete करके रखना है, ठीक है। उसके बाद इसमें लिखा हुआ है कि आपको फी पेमेंट की जो भी डिटेल्स है ई आर पी के अंदर अपलोड करनी है भाई twenty second November twenty twenty one through online, ठीक है। अगर आप ये प्रोसेस कंप्लीट करते हैं तो आपके पास कंफर्मेशन मेल आ जाएगा। इनका जो ई आर पी होता है, हर कॉलेज का अपना अपना एक ई आर पी होता है, ये आपको लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स रेडी करके रखने हैं। अगर आपके पास नहीं है तो देख लीजिए। जेई एडवांस का एडमिट कार्ड आपके पास होना चाहिए, सीट अलॉटमेंट लेटर होना चाहिए, जो आपने थर्टी फाइव थाउजेंड या fifteen thousand seat acceptance fees दी है उसका आपके पास फी डिपॉजिट का प्रूफ होना चाहिए। आप चाहे बैंक की पासबुक के थ्रू वो शो कर सकते हैं, आप अपनी जो आपका बैंक का स्टेटमेंट है उसके अंदर भी वो शो हो जाएगा, या फिर अगर आपने नेफ्ट या आर टी जी एस कराया तो उसकी जो स्लिप होती है उससे भी वो भी एज अ प्रूफ काम करेगा। थर्टी फाइव थाउजेंड और फिफ्टीन थाउजेंड जो आपने सीट एक्सेप्टेंस फीस दी है उसका टेंथ क्लास का सर्टिफिकेट और मार्कशीट होना चाहिए और उसकी दो फोटोकॉपी के सेट होने चाहिए। टेन प्लस टू इक्विवेलेंट मतलब ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट होना चाहिए, डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ होना चाहिए जो कि टेंथ मार्कशीट ही होता है। अगर आप एक कास्ट के अंदर आते लाइक ई डब्ल्यू एस है, एस सी एस टी, तो उसका आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आप डिसेबल्ड कैंडिडेट है, आपके पास कोई फिजिकल डिसेबिलिटी है तो उसका आपके पास प्रूफ होना चाहिए।
कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट या आपके स्कूल का माइग्रेशन सर्टिफिकेट, बेसिकली बॉम्बे वगैरह का जो एरिया होता है वहाँ पे प्लस टू सिस्टम को कॉलेज बोला जाता है, इसलिए उन्होंने कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट लिख दिया। बेसिकली आपके स्कूल का जो माइग्रेशन सर्टिफिकेट है जो आपको बोर्ड इशू करता है, अगर आपके पास माइग्रेशन सर्टिफिकेट नहीं है तो डिजी लॉकर से देख लीजिए, आपको मिल जाएगा। उसके बाद सारी डिटेल्स यहाँ पे इन्होंने लिख दी है जो जो भी आपको चाहिए। बेसिकली ये इंपॉर्टेंट सेट ऑफ डॉक्यूमेंट्स, और यही मैंने आपको कुछ दिन पहले वीडियो बनाई उसके अंदर बताया भी था कि ये डॉक्यूमेंट्स आपको रखने हैं। टोटल फीस इनकी one lakh forty eight thousand है, जिसमें से आपको one lakh forty eight thousand जमा नहीं करने हैं। ऑलरेडी आप thirty five thousand seat acceptance fees दे चुके हो, तो one lakh forty eight thousand four hundred में से थर्टी फाइव थाउजेंड आपको लेस कर देना है, तो ये कितना बचेगा, one lakh thirteen thousand four hundred बचेगा। इसके अंदर आपको दो हजार और जोड़ देना है, मतलब one lakh fifteen thousand four hundred total fees हो जाएगी। One lakh fifteen thousand four hundred में से जो इंस्टीट्यूट की फीस है one lakh one thousand four hundred और इसके ऊपर जो फोर्टीन थाउजेंड है वो हॉस्टल और मेस का एडवांस है। तो देखो जो थर्टी फाइव थाउजेंड आपने JOSAA में दिए थे वो यहाँ पे कॉलेज की फीस के अंदर एडजस्ट कर दिए गए हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया था। ये कौन सा फीस स्ट्रक्चर है, ये फीस स्ट्रक्चर है आपके जनरल ओबीसी एन सी एल और जनरल ई डब्ल्यू एस का, और ये S C S T P W D का। तो टोटल फीस आपको कितनी देनी है ये देखो, one lakh one thousand four hundred plus fourteen thousand जो हॉस्टल मेस का एडवांस है, यानी one lakh fifteen thousand four hundred, और इधर आपको देनी है twenty one thousand four hundred plus hostel mess जो फोर्टीन थाउजेंड आपके पास है, मतलब thirty five thousand four hundred total fees इधर हो गई। तो ये आपकी फीस हो गई। यहाँ पे फीस को जमा कराने का इन्होंने लिंक भी दे रखा है, एस बी आई से करा सकते हैं। यहाँ पे आपको इंस्टीट्यूट फीस जमा करानी है और यहाँ पे आपको हॉस्टल मेस का एडवांस जमा कराना है, या आप नेफ्ट भी करवा सकते हैं। उसके बाद एक इनका इंग्लिश डायग्नोस्टिक टेस्ट होगा जिसकी डेट्स आपको एडमिशन पोर्टल पर ही अनाउंस कर दी जाएगी, और आपको जो लॉगिन जो आपको ईमेल दी जाएगी, देखो फर्स्ट स्टेप में लिखा हुआ है आपको आपकी ईमेल दी जाएगी, ई आर पी पासवर्ड दिया जाएगा, उसके अंदर आपके पास लिंक भी आ जाएगा और इन्फॉर्मेशन भी आ जाएगी इंग्लिश डायग्नोस्टिक टेस्ट का। और ये हर बच्चे के लिए कंपलसरी होता है। इसके बेसिस पे आपको सेक्शंस मिलेंगे, कौन से सेक्शन के अंदर आपको डाला जाएगा वो इस टेस्ट के बेसिस पे डिसाइड होगा, ठीक है। ओरिएंटेशन प्रोग्राम इनका ऑनलाइन मोड के अंदर ही होगा। इनकी जो क्लासेस है वो ट्वेंटी सिक्स नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन से शुरू कर दी जाएगी और इनिशियल क्लासेस ऑनलाइन मोड के अंदर ही कंडक्ट होगी। क्या बेसिकली इनको हॉस्टल में जाना है और दस दिन का इनका क्वारंटाइन पीरियड है, तो जो शुरू के दस दिन का इनका क्वारंटाइन पीरियड है उस क्वारंटाइन पीरियड के अंदर इनको ऑनलाइन मोड में अपने हॉस्टल से ही क्लासेस अटेंड करनी है, ठीक है। और जो आपको गैजेट्स चाहिएंगे ऑनलाइन क्लासेस लेने के लिए, वो गैजेट्स क्या क्या है, laptop, desktop, mobile with camera, internet connectivity और पावर बैकअप। इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए आप लैन केबल लेके जा सकते हैं अपने हॉस्टल के अंदर, वहां पे आपको लैन पोर्ट्स मिल जाएंगे, उनके अंदर आप लैन केबल कनेक्ट करके इंटरनेट कनेक्टिविटी कॉलेज की ले सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा मैं आपको और बता दूं इनका जो हॉस्टल वगैरह का सिस्टम है वो क्या है वो भी देख लीजिए। ये procedure for reporting to campus, एक बार ये देख लेते हैं। प्रोसीजर क्या है कैंपस रिपोर्ट करने का, आपको कैंपस पे रिपोर्ट करना है, ठीक है। और जो बच्चे रिपोर्ट कर रहे हैं उनको at least one dose of vaccine ले लेनी है, ठीक है। दूसरी डोज कैंपस उनको लगवा देगा। आप जो भी जहां से भी आप ट्रेवल कर रहे हैं आपके पास R T P C R test होना चाहिए seventy two hours before reporting का, ठीक है। मतलब जिस वक्त जिस टाइम पे आप रिपोर्ट कर रहे हैं वो टाइम सेवेंटी टू आवर्स के अंदर अंदर आ जाना चाहिए। जो भी इंस्टीट्यूट की एस ओ पी है वो आपको फॉलो करनी पड़ेगी। दस दिन का आपके पास क्वारंटाइन पीरियड होगा। क्वारंटाइन पीरियड के टाइम आप इधर उधर नहीं जा सकते और क्वारंटाइन पीरियड के टाइम पे आपको हॉस्टल से ही क्लासेस लेनी पड़ेगी।
स्टेप बाय स्टेप जो भी प्रोसीजर होगा वो हर हॉस्टल का आपको शेयर कर दिया जाए। हॉस्टल इंफॉर्मेशन देख लो, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है। हॉस्टल की इंफॉर्मेशन क्या है, student will given a quarantine in the hostel after reaching the campus. Twenty first से ट्वेंटी फोर्थ नवंबर तक आपको कैंपस पे रीच करना है। ट्वेंटी फोर्थ नवंबर के बाद एंट्री नहीं है, ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर से पहले एंट्री नहीं है, इसी विंडो के अंदर आपको एंटर करना है। और आपका जो दस दिन का क्वारंटाइन पीरियड है वो है ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर से फोर्थ दिसंबर का, और ट्वेंटी सिक्स नवंबर से आपकी ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो रही है। तो आपको जो क्लासेस हैं वो ऑनलाइन मोड के अंदर ही लेनी है क्वारंटाइन पीरियड में अपने हॉस्टल से ही, ठीक है। उसके बाद पेरेंट्स को हॉस्टल के अंदर जाना अलाउड नहीं है, ये भी इसी के अंदर लिखा हुआ है। हॉस्टल के अंदर पेरेंट्स को जाना अलाउड नहीं है, सिर्फ मेन गेट तक पेरेंट्स आएंगे, उसके बाद इंस्टीट्यूट की जो बस है वो बच्चों को लेकर जाएगी हॉस्टल तक, ठीक है। इसके अंदर एक चीज और लिखी हुई है, late arrival after twenty fourth is not permitted, any request for late entry will not be considered, parents will not be allowed to accompany the students inside the campus, student will be received at the campus main gate and taken to quarantine center by institute bus. जो भी क्वारंटाइन सेंटर है वहां पे इंस्टीट्यूट की बस में आपको लेकर जाएंगे, ठीक है। तो ट्वेंटी फर्स्ट ट्वेंटी सेकंड नवंबर से ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर तक आपको बेसिकली पेमेंट्स कंप्लीट कर देने हैं। ट्वेंटी सेकंड नवंबर तक आपको पेमेंट्स की जो भी स्लिप्स वगैरह है वो ई आर पी के ऊपर अपलोड कर देना है, उसकी लॉगिन क्रेडेंशियल्स आपके पास आ जाएंगे ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर तक। ट्वेंटी सेकंड नवंबर को आपको अपलोड कर देना है और ट्वेंटी फोर्थ नवंबर से पहले पहले आप ट्वेंटी फोर्थ नवंबर तक आपको रिपोर्ट कर देना है आई I T Bhubaneswar के अंदर। मोर और लेस हर कॉलेज का रिपोर्टिंग इसी तरह से हो रहा होगा, बस ऑफलाइन की जगह कुछ कॉलेजेस का ऑनलाइन हो जाएगा, बाकी हर चीज सेम रहने वाली है। इसी तरह से आपके पास लिंक्स आ रहे होंगे, ठीक है। इसी तरह से आपके पास ऑनलाइन लिंक्स आ रहे होंगे फीस जमा करने के, जैसे इनका आया है। बेसिकली आपको जिस भी आई I T में, जिस भी एन I T में, जिस भी जी एफ टी आई में, जिस भी ट्रिपल I T में एडमिशन मिला है, उसकी वेबसाइट आपको रेगुलरली विजिट करते रहना है और आपको देखते रहना है वहां पे फ्रेशर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आई है कि नहीं। जैसे मैं आपको आई I T Delhi का बता, आई I T Delhi ने भी एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन निकाली है। इसमें देखिए आप आई I T की दिल्ली की वेबसाइट खोलते हैं तो पहले आ जाता है under graduate admission twenty twenty one. हर कॉलेज की वेबसाइट पे अपडेट अभी चलना शुरू हो चुका है अंडर ग्रेजुएट एडमिशन के लिए, ठीक है। तो इनका ओरिएंटेशन प्रोग्राम ट्वेंटी सेकंड नवंबर को है, रजिस्ट्रेशन इनका ट्वेंटी सेकंड से ट्वेंटी सिक्स नवंबर को है, commencement of classes twenty ninth of November से शुरू हो जाएगी। जो भी ओरिएंटेशन और रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग डिटेल्स होगी वो इसी वेबसाइट पे इन कमिंग डेज के अंदर अपलोड कर दी जाएगी। जैसे ही अपलोड हो जाएगी हमारे चैनल पे आपको सबसे पहले पता लग जाएगा। मोर और less I I T Delhi, Bombay, Kanpur, Kharagpur, B H U, Roorkee जितनी भी आई I Ts है सबकी रिपोर्टिंग का प्रोसेस यही रहेगा जो आई I T Bhubaneswar का है। काफी ज्यादा ईजी प्रोसेस है, जो भी टफ प्रोसेस था josaa counselling का वो आपने पास कर लिया है, एक राउंड और बचा है। उसके बाद आपको बस कॉलेज में फीस जमा करनी है, जो भी कॉलेज के लॉगिन क्रेडेंशियल्स है वो एक्सेप्ट करने हैं, कॉलेज की रेस्पेक्टिव लॉगिन पोर्टल पे जाके लॉगिन करना है और जो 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 बोले हल्का हल्का फीस रिसिप्ट अपलोड कर देनी है, हॉस्टल का आपको अंडरटेकिंग अपलोड कर देना है, बस छोटी छोटी फॉर्मेलिटीज करनी है और आपका एडमिशन कॉलेज के अंदर पक्का हो जाएगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कर दो। Have a nice day, bye bye, take care.